अलेकुम वेल्कम टू शागुरूप एडूकेशनल चैनल दिस इस और मैतमेटिक्स इंस्ट्रक्टर मुहम्मद फैजान क्लास नाइन सब्जेक्ट मैतमाटिक्स चैपटर नेम मेज लाइन बैसेक्टर एंग्ल बैसेक्टर इस चैपटर का एक लेक्चर मं पढ़ चुक है उसका तीन थीरम हमने समझे थे तो आज उसको कंटिन्यू करना है पहले वो लेक्चर पढ़ेवे हो ताके आपकी लॉजिक क्या होता है फिर आप इसको कंटीनिव करेंगे इसमें उनी थिरम को आगे कंटीनिव करेंगे और एमसी क्यों देखेंगे से लेट से स्टार्ट एनई पॉइंड आप अगर लास एक्टर होने पर ऊंपर supply करने पर in लृव और यहां थे यहां तर «अएक ये एक निउस से करने के बाद हमें क्रूफ करना है कि इस point से यहां तक का distance यह निचा अगर D point है तो D से A का distance, D से C का distance बराबर आने चाहिए तो हमने यहां पर कोई भी point ले लिया P, वो Q से भी perpendicular ले आए और R से भी perpendicular ले ले चीक है और इसको हम प्रूफ करना शुरू करते है तो हमने कहा B, D एक bisector है A, B, C और P हमने एक point रखा है, P is any point on B, D, P कोई भी point हो सकता है, जो B, D के दर्मियान हो P, Q और P, R क्या है, इसके perpendicular है, A, B और B और C, got it, अब आजाते हैं, प्रूफ क्या करना है, प्रूफ यह करना है कि P से Q का distance, P से R के बराबर होना चाहिए, जाहरे एकविटिस्टेंट की बात हो रही है, तो यह बराबर होना चाहिए, कैसे बराबर होगा, आपको नजर आ रहा है, यहां दो ट्रैंगल बन रहे है, P, B, Q और एक बन रहे है, P, B, R, तो यह दो ट्रैंगल हमने consider किये, इन कि दोनों perpendicular की रहे थे, तो perpendicular का मतलब right angle था, तो इसका मतलब यह दोनों right angle है, तो angle 3 और 4 तो बराबर है, और क्या बराबर होगा, और हमें नजर आ रहा है, कि angle 1 जो है, वो angle 2 के बराबर है, क्योंकि यह क्या है, यह basically तो angle bisector है, तो angle bisector में तो हमने पहले ही definition पड़ी हुई है कि दोनों angle बराबर हिस्सों में तोड़ता है, तो angle 1 और 2 बराबर होगा, यह हमने पता है, bisector है, तीसरी चीज़ हमें नजर आ रही है, कि BP इस तरफ भी है, इस तरफ भी है, तो दोनों equal होंगे, तो इसका मतलब यह हुआ, कि जब तीनों चीज़ें मौजूद है, तीन angle की तमाम चीज़ें बराबर होंगी, तमाम चीज़ों का क्या मतलब हुआ, कि P से Q का distance, P से R के बराबर होगा, क्यों, क्योंके by the congrance of triangle, और यही चीज़ हमें प्रूफ करनी थी कि यह point कहीं भी रख लें, दोनों के जो angle bisector से जो दूनों बनती हैं, उनका distance equal ही आएगा, नेक्स्ट आते हैं, any point inside an angle, equidistant from its arm, is on the bisector of it, यहनि अभी आपको prove यह करना था, कि bisector है, equidistant होगा, अब पहले से बता दिया, equidistant है, prove करो bisector, यहनि उसी का inverse एक तरह से, तो diagram वही बनेगी, बस बात यह, इस दफ़ा आपको मालूम था, कि bisector है, angle 102 बराबर है, prove करना था, PQ बराबर है, PR के बुल्टा हो गिया, अब आपको पहले से पता है, कि PQ बराबर है, PR के, और prove करना है, कि angle 102 बराबर है, तो given हमारे पास है, P एक point है, जो BOD से, equidistant है, equidistant है कहां से, BA और BC से, BD पे एक point है, P, और पहले से पता है कि PQ बराबर है, PR के, और ये भी मालूम है कि PQ और PQ perpendicular है, AB पर और PR किसके perpendicular है, BC, तो दोनों triangle है, consider करते हैं, दोनों triangle को बिल्कुल same है, पिछले वाली की तरह, इन दोनों triangle में क्या-क्या बराबर मालूम है आप बौन को मालूम है एंगिल 3 और 4 बराबर है, क्यों बराबर है क्यों कि रेड अग' ट्रांंगेल है, आपको मालूम है PQ बराबर है PR के सवाल में given है, और क्या मालूम है PP इक्वछ तो BP इस side पर भी है, इस side पर बिया दोनों कैसे common place है, तो इसका मतलब दोनों triangle congruent है, का मतल सकते हैं कि आंगिल साइड साइड पॉस्टूलेट अब क्या करेंगे अगर दोनों ट्रेंगल का उंगरेंट तो तू तो तमाम चीज ने बराबर इसका मदब में कहा सकता हूं एंगल वन और एंगल टू एकूल है क्यों क्यों कि वाइडी कॉंगरेंस ओफ ट्रेंगल और अग कि प्रूफ किया था कि line bisector, line को right bisector करेंगे तो कौन करेंट होंगे आज हमएं फ्रूफ करना है के angle को by set कि किया जाएगा , disguise किसी भी triangle कि तीनो ऐंगल क को पिसे किमा जाएगा , dek A को और Z और तो जिस point पर We can concurrent मतलब तीनो लाइन एक ही point से पास हों तो हमने लिए एक ट्राइंगल है एबीसी चैशी है कि दोर्णों क्या है बाइसैक्टर है किसके बिटा एंगल जारे कहां से इंटरसेक्ट होते वह जा यह करना है कि एंगल एंगल बी एंगल सी कैसे है कौन करन्ट कोई कंश्रउक्शन नहीं है ओके हैं कंस्रक्शन सिर्फ इतनी सी है कोई खास नहीं है सिर्फ इतनी सी है कि O से F यह जो O F है यह A B के परपेंडिकुलर है O F परपेंडिकुलर है A B के इसी मेथड पे O D किसके परपेंडिकुलर हो जाएगा O D पर्पेंडिकुलर है बी और सी चाले इसको प्रूफ करते हैं तो बेसिकली कोर्रिस्पोंडेंस की अगर बात की जाए तो हम कहेंगे ओडी इक्वल्स टू ओए ज़र अगोट से देखेंगा यह देखें एंगिल बी का बाइसेक्टर है दोनों पर्पेंडिकुलर है अभी प्रूफ किया पिछले लेक्चर में पिछले थिर्म में बलके के बाइसेक्टर होगा तो वह पॉइंट इस दोनों लाइन्स के इसी लेक्चर के पहले थिर्म में आपने प्रूफ किया इसी में अगर हम आगे देखें तो ओडी किसके बराबर होगा ओई के तो क्या मैं कह सकता हूं कि ओडी से ओडी कैंसल तो ओए बराबर हो गया ओए यानि कि तीनों एंगिल तीनों बेसिकली पॉइंट्स आपस में इ टिंगे अरिक से किसका एक है इसी तरीके से वर जो है वह अंगिल वाहिए स तो राइट बाइसेक्टर यह थिरम में प्रूब भी किया है पिछले लेक्चर में एनी पॉइंट ऑन दे डैश औफ एक सेगड़ा पॉइंट एक सेग्मेंट पर क्या होगा हमने यह थे कि एक वी दिस्टेंट है तो वो राइट बाइसेक्टर ही होगा अभी अभी प्रूफ किया लास में तीनों एंगिल के अगर हम वाइसेक्टर मालूम करें तो वापस में कैसे होंगे कॉन करन्ट होंगे एक जागा से पास हो रहे हो इसका मतलब दो इससों में तोड़ने को कहे डैश अफ़ लाइन शेग्मेंट मींश टू ड्रॉप पर पैंडिकुलर विच पास तुरूदी मिट पॉइंट सफ लाइन सेग्मेंट इब पर पैंडिकुलर गिरेगा और बिल्कुल बीच से पास होगा तो उसे हम क्या कहते है उसे राइट बाइसेक्शन के अपैसेक्श ओ ए बराबर होगा ओ भी क्या सिंपल right by sector cut the line segment into two equal parts at right by sector perpendicular गिराता है नहीं कितने एंगिल पर 90 डिगरी पर so hopefully बात समझ में आ गई होगी इसी के साथ आपका ये chapter भी complete हुआ इंशालला next lecture में नए chapter पढ़ेंगे that's all for today Allah हाफिस